नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज़ InKhabar में और मैं हूं मनोज कुमार। पंद्रह दिनों के अंतराल पे दिल्ली में एक बार फिर आग लगी है और इस बार नौ लोगों की मौत हो गई है। ये आग किराड़ी इलाके में लगी है। कपड़े की एक दुकान में आग लग गई। ये तीन मंजिला इमारत और बिल्कुल वही स्थिति जो पंद्रह दिन पहले फिल्मिस्तान इलाके में लगी थी अनाज मंडी में आग, जहां पैंतीस लोगों की मौत हो गई थी। वहां भी दम घुटने से लोगों की मौत हुई थी और लगभग उसी कहानी की पुनरावृत्ति किरारी इलाके में भी हुई है। यहाँ पे भी चूँकि काफ़ी संकरी गलियाँ हैं और अनधिकृत तौर पे कोई कपड़े की वहाँ फैक्ट्री चल रही थी और तीन मंजिला इमारत, दो मंजिले में काम होता था और सबसे जो नीचे का जो मंजिला था यानी जो बेसमेंट था वहाँ गोदाम रखा गया था और उसी में मजदूर सोए हुए थे। जो जानकारी अब तक मिली है उसके मुताबिक शॉर्ट सर्किट से आग लगी और ठंड चूँकि काफ़ी है और बाहर ताला लगा हुआ था, जैसा कि फिल्मिस्तान वाले इलाके में जो घटना देखी गई थी बिल्कुल उसी की हम पुनरावृत्ति कह सकते हैं। दम घुटा और नौ लोगों की मौत हो गई। हालांकि मौके पर दमकल की गाड़ियां पहुंची, कुछ लोगों को वहां से रेस्क्यू किया गया, सुरक्षित बाहर निकाला गया, लेकिन तब तक नौ लोगों की दम घुटने से मौत हो चुकी थी। हालांकि अभी जांच चल रही है कि आखिर इसके पीछे और क्या वजह हो सकती है, क्या ये अधिकृत तौर पे रजिस्टर्ड थी कंपनी या फिर वही कहानी दोहराई गई थी फिल्मिस्तान वाली। इन तमाम पहलुओं की फ़िलहाल पुलिस जांच कर रही है, लेकिन ये काफ़ी दुखद घटना कही जा सकती है क्योंकि इस तरह के अनधिकृत जो कंपनियां चलती हैं, फैक्ट्री चलती हैं, जिसकी वजह से वहां सुरक्षा मानकों का ध्यान नहीं रखा जाता और आए दिन इस तरह से मजदूरों की मौत होती है। किराड़ी का भी इलाका बिल्कुल इसी कहानी की ओर इशारा कर रहा है, जहां नौ लोगों की मौत हो गई है और जो घायल हैं उनको निकट के अस्पतालों में भर्ती कराया गया है। जैसे जो भी ताज़ा अपडेट आगे मिलेगा उसको लेकर हम फिलहाल हाजिर होंगे, लेकिन दुखद खबर आज अहले सुबह प्राप्त हुई है। ये और ये बताया जा रहा है कि तड़के तीन बजे के तकरीबन ये आग लगी है जिसमें नौ लोगों की मौत हुई है। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।